नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, अगर इस तरीके के प्रॉफिट बनाने हैं, लॉस की रिकवरी करनी है तो ज्वाइन कर सकते हैं हमारे TELEGRAM CHANNEL को, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और आपको पता है कि रिलायंस इंडस्ट्री कितना पावरफुल देखिएगा टूल है निफ्टी 50 के लिए। और जब भी रिलायंस इंडस्ट्री से रिलेटेड अपडेट आती है, वो भी तब जब रिलायंस इंडस्ट्री लगातार 5 दिनों से क्या हो, मोमेंटम में हो, तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। और आपको पता है कि जब सेबी इन्वॉल्व होता है तो और भी दिक्कतें बढ़ती हैं, क्योंकि आपको पता है इससे पहले जो इससे बड़ा ग्रुप देखिए अडानी ग्रुप था, एक नंबर पे, आ, सॉरी एक नंबर पे आ गए थे एशिया में भी, और एक समय पे 2 नंबर 3 नंबर पे आ गए थे वर्ल्ड में भी टॉप रिचेस की लिस्ट में। उसके बाद देखिएगा क्या हुआ, वो तो चीज़ें आपके सामने हैं। तो ऐसे में बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर आप ट्रेड कर रहे हैं रिलायंस को या फिर अगर आप ट्रेड कर रहे हैं निफ्टी को, तो आपको रिलायंस के मोमेंटम को पता बिल्कुल रखना पड़ता है। रिलायंस पे कोई अपडेट तो नहीं आई है। ये सैटरडे संडे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। जैसे आपको, आपको पता होगा कि 5 दिन में 3 दिन में रिलायंस क्यों भागा, क्योंकि लाइव मार्केट में उन्होंने अपडेट दिया कि हम जियो फाइनेंशियल सर्विस लॉन्च करेंगे, पायलट प्रोजेक्ट जो HDFC bank को टक्कर देगा। तो आप समझ सकते हैं ये अपने आप में कितनी बड़ी बात थी। तो बेसिकली यहाँ पे सेबी होल्ड्स, यानी कि जो आरआईएल है रिलायंस इंडस्ट्री की एक आर्म को उन्होंने गिल्टी पाया है, गिल्टी पाया है, चलिए ठीक है, बट उन्हें जो गिल्टी पाया गया है वो एफएनओ ट्रेडिंग में पाया है। और आपको पता है आजकल मैनिपुलेशन ऑफ स्टॉक्स का जो ये चल रहा है, बहुत ही सीक्वेंस में चीज़ें चल रही हैं, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गई हैं, क्योंकि आपको पता है कि बड़े-बड़े ग्रुप्स में भी मैनिपुलेशन चल रहा है। पहले तो पेनी स्टॉक में ही चलता था, तो ऐसे में मैनिपुलेशन के कारण एफएनओ ट्रेड में मैनिपुलेशन के कारण उस पर पेनल्टी लगाई है 7 लाख रुपए की। अब आप कहेंगे 7 लाख रुपए तो कुछ भी नहीं होता, ये जस्ट इनिशिएटिव है, ये जस्ट इनिशिएटिव है, इन्वेस्टिगेशन is going on है। क्या है? इन्वेस्टिगेशन जो है वो गोइंग ऑन है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो ऐसे ही एक छोटी सी रिपोर्ट ने, ऐसे ही एक छोटी सी रिपोर्ट ने देखिएगा अडानी जी का यहाँ पे वैल्यूएशन कितना डाउन कर दिया था, ये आप भी जानते हो। तो यहाँ पे पूरी तरीके से, हर तरीके से बता के इन्वेस्टिगेट करके सेबी की ये काम रिलायंस इंडस्ट्री देखिएगा, जो रिलायंस रिलायंस स्ट्रैटेजिक इन्वेस्टमेंट, जो रिलायंस इंडस्ट्री की एक आर्म है, और आपको पता है इनके जितने भी सेगमेंट हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि आपको पता है कि आगे चल के इनका प्लान ये है कि अलग-अलग सेगमेंट को क्या कर देंगे, डीमर्ज करके उन्हें लिस्ट करा देंगे। तो a subsidiary Reliance Industry या guilty manipulation while trading in long dated Nifty option in 2017। तो आप देख सकते हैं आप कि यहाँ पे कब की बात हो रही है, कितना पुराना इन्वेस्टिगेशन SEBI ने यहाँ पे सामने निकाल के रखा है। और आपको पता है कोविड के दौरान बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, इसके बाद भी देखिएगा बहुत सारी सारी चीज़ें हुई हैं जिसका इन्वेस्टिगेशन गोइंग ऑन है। तो ऐसे में अगर आप चेकआउट करेंगे कि ये जो अपडेट आया है कि निफ्टी ऑप्शन में जो एफ एन ओ ट्रेड किए गए उसमें काफ़ी बड़ा मैनिपुलेशन था और इसलिए पेनल्टी लगाई गई है, तो ये कहीं ना कहीं रिलायंस इंडस्ट्री की क्रेडिबिलिटी पे, गुडविल पे भी एक आंच आने वाली बात है। और SEBI ने ये कह दिया है कि ये अमाउंट 45 डेज में पे होना चाहिए। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे the regulator had investigated the trade done in the long dated Nifty 50 option, पूरी तरीके से इन्वेस्टिगेशन ऑन है। और आप देख सकते हैं between the Reliance strategic investment and Morgan Stanley in August 2017 to ascertain violation of trading practices. तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे कितने बड़े-बड़े नाम आपको सामने देखने को मिल रहा है। तो एक्चुअल में देखिएगा ये पार्टी है रिलायंस इंडस्ट्री का, तो इसलिए ज़्यादा यहाँ पे देखिएगा क्या हो रहा है, इशू बनाया जा रहा है। और on conclusion of the investigation it was observe that RIL arm and Morgan Stanley had traded in a long dated Nifty put option expiring on December 2017, 28 December, having a strike price of ग्यारह चार सौ at a price significantly away from the intrinsic value. तो आप देख सकते हैं इस तरीके से ये ट्रेड किया गया था जिसका इन्वेस्टिगेशन हुआ है और आपको पता है पेनल्टी भी करी गई है और पूरी तरीके से अब शुरू हो चुका है इन्वेस्टिगेशन के बाद आगे की proceeding both the firms for allegation violation of regulation. तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्री 5 दिनों से मोमेंटम में है। अब इसका इंपैक्ट आपको Monday को देखने को मिलेगा। तो इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि निफ्टी में जो सबसे ज्यादा वेटेज है वो रिलायंस इंडस्ट्री का है। रिलायंस इंडस्ट्री अगर ठंडा होगा तो ऊपर के लेवल पे निफ्टी भी ठंडा होगा। तो be ready for it. Video अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.